अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपको बनाना सिखाऊंगी बहुत ही खूबसूरत सा फ़्रॉक जो हम बनाएंगे तीन से चार साल की बच्ची के लिए और ईद के लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो व्यूअर्स, इस फ़्रॉक के लिए जो मैंने फैब्रिक लिया है, मैंने ये कॉटन फैब्रिक लिया है पेस्ट प्रिंट के साथ और तकरीबन एक मीटर मैंने कपड़ा लिया है। मैंने दो पीसेस कट किए हैं इक्वल साइज़ के बिल्कुल। ये दोनों पीसेस हम ऊपर जो पेटी है, बॉडीज है, वो बनाने के लिए यूज़ करेंगे। अभी सबसे पहले हम इसको मेज़र करते हैं। इसकी जो मैंने लेंथ ली है वो मैंने ली है टेन इंचेस और अगर हम इसकी विड्थ को मेज़र करें तो वो मैंने ली है फिफ्टीन इंचेस। आप अपने बेबी की चेस्ट के अकॉर्डिंग जो है उसके अकॉर्डिंग Cutting कर सकते हैं विड्थ की। तो अभी हम इन टू पीसीस को लंबाई के रुख पे जो है फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद ये आप देख सकते हैं ओपन साइड है और यहाँ पे जो मेरी साइड पे है ये क्लोज साइड है। इसको फोल्ड करने के बाद सबसे पहले हम शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे। तो शोल्डर के लिए मैं फाइव इंचज़ पे मार्क करूँगी और अगर हमारे पास शोल्डर फाइव इंचज़ होगा तो जो हमारे पास आर्म होल है उसके लिए भी हम फाइव इंचज़ पे ही निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे बिल्कुल सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे, ये हमारा आर्म होल के लिए निशान हो जाएगा और यहाँ से जो लाइन है वो हम इस तरह से एक और लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो ये हमारे लिए हमारे पास आर्म होल का निशान लग चुका है। नेक्स्ट स्टेप में अभी हम इसके चेस्ट के लिए निशान लगाएंगे। चेस्ट मैंने सेवन पॉइंट फाइव इंचज़ ही ली है और वेस्ट हम सेवन इंचज़ लेंगे, हाफ इंच कम कर लेंगे। अभी चेस्ट के निशान को हम वेस्ट के निशान के साथ स्केल की स्केल की मदद से मिला देंगे। तो व्यूअर्स, इस स्टेप के बाद नेक्स्ट स्टेप में हम अपने आर्म होल को गोलाई दे देंगे। हल्के हाथों से सिंपल कर्व सी लाइन ड्रॉ कर देंगे तो हमारा आर्म होल जो है उसकी मार्किंग कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में हम वन इंच का एक निशान लगाएंगे क्योंकि हमें यहाँ से थोड़ी सी गोलाई देनी है। ये वाला स्टेप अगर आप ना भी करना चाहें तो भी कोई मसला नहीं है, लेकिन थोड़ी गोलाई देने से इसमें खूबसूरती आ जाएगी stitching में। तो यहाँ पे अभी हम नेक के लिए मार्क करेंगे। नेक के लिए मैं टू इंचज़ पे मार्क करूँगी। अगर आप थोड़ी सी खुली नेक रखना चाहते हैं तो आप टू पॉइंट फाइव इंचज़ पे भी मार्क कर सकते हैं। इसकी डेप्थ के लिए मैं टू पॉइंट फाइव इंचज़ पे मार्क करूँगी और अगर आप थोड़ा गहरा रखना चाहते हैं तो आप थ्री इंचज़ पे भी मार्क कर सकते हैं। और यहाँ पे हम इस तरह से फ्रंट नेक के लिए हमने निशान लगा लिया है। इसके बाद हम बैक नेक के लिए भी निशान लगाएंगे जो कि हम वन पॉइंट फाइव इंचज़ पे लगाएंगे। ये हमारे पास बैक नेक के लिए निशान लग चुका है, इसको भी हम गोलाई दे देंगे। अभी यहाँ पे हाफ इंच डाउन एक निशान लगाएंगे और इसको हम नेक के जो निशान के साथ मिला देंगे स्केल की मदद से। तो यहाँ पे हमारी हल्की सी शोल्डर स्लोप बन जाएगी जो कि stitching के बाद बहुत ही खूबसूरत नज़र आएगी। तो व्यूअर्स, हमारे पास जो है मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अभी हमें Cutting करनी है। तो Cutting हम स्टार्ट करेंगे अपनी नीचे से। यहाँ से हमने थोड़ी सी जो गोलाई है ये दे देनी है।
गोलाई देने के बाद हम जहाँ पे हमने मार्किंग की है उसके ऊपर ही Cutting करेंगे, क्योंकि हमने मार्किंग में ही सिलाई का मार्जिन भी रख लिया था। तो शोल्डर स्लोप कट करने के बाद एक चीज़ ध्यान रखिएगा, पहले आप बैक नेक की Cutting करेंगे, उसके बाद हम फ्रंट नेक की Cutting करेंगे। बैक नेक की Cutting करने के बाद हम जो है एक पीस साइड पे कर देंगे, उसके बाद हम यहाँ पे फ्रंट पार्ट के ऊपर फ्रंट नेक की Cutting कर देंगे। दोनों की Cutting अलग-अलग इसलिए करते हैं क्योंकि हमें फ्रंट और बैक की Cutting डिफरेंट करनी होती है। ये हमारे पास फ्रंट पार्ट जो है रेडी हो चुका है बॉडीज़ का, इसको हम साइड पे कर देंगे। जो बैक पार्ट के लिए हमने Cutting की थी नेक की, उस पार्ट को अपने सामने रखेंगे। यहाँ पे हम बैक पार्ट की अगेन थोड़ी सी Cutting करेंगे। बस यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे, ढाई से तीन इंच तक आप निशान लगा सकते हैं। सिंपल निशान लगाने के बाद बिल्कुल सेंटर में हम एक कट दे देंगे, यहाँ पे हम बाद में बटन अटैच करेंगे। यहाँ पे मैंने कट दे लिया है और ये बैक पार्ट की भी Cutting जो है कंप्लीट हो चुकी है। अभी बैक पार्ट पे जो नेक है इसको हम रेडी करेंगे और बटन पट्टी भी रेडी करेंगे। मैंने एक पीस ले लिया है, ठीक है। आप इसकी गहराई पीस इतना चौड़ा लेंगे जितना कि आपकी ये कट हमने लगाया था बैक नेक के लिए, वहाँ तक इसकी चौड़ाई होनी चाहिए, उससे थोड़ी सी ज़्यादा। सिंपल हम इस पीस के ऊपर इस तरह से रखेंगे कि पीस की सीधी साइड होगी प्रिंट की, और जो हमारा पेटी के लिए कपड़ा है उसकी उल्टी साइड हम ऊपर रखेंगे और यहाँ पे हम एक सिलाई लगा देंगे। व्यूअर्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिलाई लग चुकी है। अभी जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है मैं उसको रिमूव कर दूंगी। सिलाई लगाते हुए ध्यान रखिएगा कि जो बॉडीज़ के लिए कपड़ा हमने कट किया था उसकी उल्टी साइड होगी और नीचे जो हमने छोटा सा कपड़ा अटैच किया है उसकी सीधी साइड अटैच करनी है। तो यहाँ पे हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दिया है, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप में हम ये सेंटर पे भी एक कट दे लेंगे जहाँ पे हमने पहले कट दिया था, और यहाँ पे गोलाई वाली जगह पे छोटे-छोटे से कट्स दे देंगे ताकि हमें जब हम इसको सीधा करेंगे तो इसमें सलवटें नहीं पड़ेंगी। तो सिंपल इस तरह से कट्स देंगे। अभी हम इसको सीधा करेंगे। व्यूअर्स ये कपड़ा हमने इसलिए अटैच किया है, इससे बहुत ही सफाई के साथ जो हमारी बैक नेक है और बटन पट्टी है वो बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो अभी यहाँ पे हम इसको प्रेस कर लेंगे, लेकिन प्रेस करने से पहले किसी नोकीली चीज़ की मदद से हम इसके कॉर्नर्स जो हैं वो सेट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने इसके कॉर्नर्स इस तरह से सेट कर लिए हैं, ध्यान से सेट कीजिएगा, कपड़ा फट भी सकता है। अभी इसको प्रेस कर लिया, देखिए कितनी सफाई के साथ हमारी बैक नेक रेडी हो चुकी है। यहाँ पे मैं इसकी थोड़ी सी जो एक्स्ट्रा Cutting है वो कर दूंगी। Cutting करने के बाद आप चाहें तो इसको ओवरलॉक भी कर सकते हैं, ये जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा अटैच किया था, वरना आप वैसे भी छोड़ दें तो लॉन के कपड़े पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि लॉन के कपड़े में से इतने धागे नहीं निकलते। तो ये हमारे पास जो बैक नेक है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है और बहुत ही सफाई के साथ। अभी यहाँ पे मैंने एक बिल्कुल बारीक सी हुक बना ली है, ठीक है। अभी मैं इसको यहाँ इसके साथ रख के ऊपर नीचे दो तीन सिलाइयाँ लगा दूंगी तो हमारी जो हुक अटैच हो जाएगी, साथ ही हम बटन अटैच कर देंगे तो ये बैक पार्ट हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अभी इसको साइड पे करेंगे। अभी यहाँ पे मैंने एक पीस लिया है, इसको मैंने फोल्ड करके रख लिया है। फोल्ड करने के बाद हम इसकी अगर मेजरमेंट करें तो इसकी चौड़ाई मेरे पास है फोर इंचज़, जो कि खोलने के बाद एट इंचज़ हो जाएगी, और इसकी लंबाई मैंने यहाँ पे नाइन इंचज़ ली है।
व्यूअर्स, इसको फोल्ड करके हम एक निशान लगाएंगे, जो हम लगाएंगे यहाँ से नीचे की तरफ खुली वाली साइड से। यहाँ पे तीन इंच हम का हम एक निशान लगा लेंगे। तो व्यूअर्स, यहाँ पे तीन इंच का निशान हमने इस तरह से लगा लिया है। अभी जो हमने निशान लगाया है उसको हमने नीचे कॉर्नर के साथ मिला देना है स्केल की मदद से। सिंपल यहाँ पे हम एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे और बाद में इसी सीधी लाइन के ऊपर हम Cutting कर देंगे। तो ये हमारे पास पीस कट के रेडी हो जाएगा। ये पीस हमने इसलिए कट किया है ताकि हम इसे फ्रंट पेटी के ऊपर अटैच कर सकें। यहाँ पे मैंने एक लेस ली है जो कि मैं इसके ऊपर रख के सिंपल इसके किनारे के ऊपर रखूँगी और इसके ऊपर सिलाई लगा दूँगी। व्यूअर्स, यहाँ पे अभी मैंने वो पीस लिया है जो मैंने फ्रंट पेटी का पार्ट कट किया था वो वाला। अभी ये पीस हम इसलिए लिया है ताकि इसके ऊपर हम येलो पीस अटैच कर सकें। ये येलो पीस हमारा रेडी हो चुका है, मैंने लेस अटैच कर ली है। तो व्यूअर्स, इसको हमने किस तरह से अटैच करना है कि आपने जो कपड़ा है उसकी उल्टी साइड लेनी है, पेटी के लिए जो हमने कपड़ा कट किया है, और ऊपर जो हमने अटैच किया है येलो पीस उसकी भी उल्टी साइड लेनी है। उसको रख के हमने गले की सिलाई लगानी है। गले को हम कट कर देंगे सेंटर में से। इसके बाद हम जब इसको सीधा करेंगे तो इस तरह से बाहर वाली साइड पे आ जाएगा और गला बहुत ही सफाई के साथ हमारा यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो अभी हम यहाँ पे लेस को इस तरह से पलट लेंगे, हमारी अब आधी लेस शो होगी और येलो कपड़े के ऊपर ऊपर किनारे पे हम सिलाई लगा के अपना जो पेटी है फ्रंट पार्ट पेटी का वो रेडी हो जाएगा हमारा इस तरह से। तो व्यूअर्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी सिलाई लग चुकी है और बहुत ही खूबसूरत फ्रंट पार्ट रेडी हो चुका है। सफाई बैक साइड से भी आई है और फ्रंट से भी। अभी हम इसके ऊपर बैक पार्ट रखेंगे। आप इस तरह से रखेंगे कि इसकी सीधी साइड अंदर की तरफ आमने सामने होगी और यहाँ पे आपने शोल्डर अटैच करते हुए ये हिस्सा ध्यान से नोट करना है कि इस तरीके से ही आपने शोल्डर अटैच करना है जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। सिंपल, ये आप देख सकते हैं, इसको हम उल्टी साइड पे फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। ये तरीका हम इसलिए यूज़ करते हैं कि आप देख सकते हैं अभी हम जब इसको सीधा करेंगे अटैच करने के बाद तो देखें कि अंदर वाली साइड पे भी बहुत ही सफाई के साथ शोल्डर्स अटैच हो चुके हैं। तो हमारा जो बॉडी पार्ट है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है, ठीक है। अभी नेक्स्ट स्टेप में हमें इसके बॉटम पार्ट की Cutting करनी है। मैंने इसको अच्छे से प्रेस कर लिया है, ठीक है। लेकिन बॉटम पार्ट की Cutting से पहले हम इसके आर्म होल्स रेडी करेंगे। तो व्यूअर्स, आर्म होल्स आप चाहें तो स्लीवलेस भी रख सकते हैं। मैंने ये एक इंच की पट्टियाँ कट कर ली हैं। लंबाई आर्म होल के अकॉर्डिंग लेंगे। सिंपल ऊपर रख के हम सिलाई लगाएंगे, बाद में अंदर की तरफ हम फोल्ड कर देंगे। इसी तरह से हम दोनों आर्म होल्स रेडी कर लेंगे। अगर आप स्लीव्स वाली फ्रॉक बनाना चाहते हैं तो आप स्लीव्स भी अटैच कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे आर्म होल्स बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अभी हम बॉटम पार्ट की Cutting करेंगे। तो यहाँ पे मैंने टू पीसेस लिए हैं बॉटम पार्ट के लिए।
और अभी हम इनको मेज़र कर लेते हैं। अच्छा, यहाँ पे आपने, मैंने जो लेंथ ली है इसकी 12 इंचेस ली है क्योंकि मुझे ही शॉर्ट फ्रॉक चाहिए। और अगर आप फ्रॉक की लेंथ इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो आप 14, 15, 16 इंचेस भी लेंथ रख सकते हैं। इसकी जो मैंने चौड़ाई ली है वो मैंने ली है 29 इंचेस। आप 30 इंचेस भी ले सकते हैं, इससे कुछ इंचेस ज़्यादा भी ले सकते हैं। जितने ज़्यादा कपड़ा होगा उतनी ज़्यादा चुनट्स आएंगी। अभी मैं यहाँ पे एक बड़ा टांका मशीन का करके सिलाई लगाऊंगी और बाद में सिलाई को खींच के हम इसमें चुनट्स डाल लेंगे। चुनट्स डाल के हम अपना बॉटम पार्ट रेडी करेंगे। यहाँ पे मैंने चुनट्स डाल लिए हैं। अभी हम इनको जो बॉडी पार्ट है उसके साथ अटैच कर देंगे बॉटम पार्ट को। सिंपल यहाँ पे इस तरह से इसको अटैच करेंगे। उसके बाद हम दूसरे पार्ट को भी अटैच कर देंगे। बस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने बॉटम पार्ट अटैच कर लिया है। अभी मुझे यहाँ जो हमने सिलाई लगाई है, ठीक है, यहाँ पे मुझे लेस अटैच करनी है। तो मैं वही वाली लेस लूँगी जो मैंने ऊपर बॉडीज़ पे लगाई थी। इसको मैं सिंपल ऊपर रख के सिलाई लगा दूँगी तो ये हमारी लेस इस तरह से अटैच हो जाएगी। व्यूअर्स, लेस अटैच हमारी यहाँ पे हो चुकी है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में हमें अब साइड की सिलाइयाँ लगानी है। तो यहाँ पे हमें उल्टी साइड से साइड की सिलाई लगानी है। फ्रॉक को उल्टा कर लें और सिंपल जहाँ से हमारे आर्म होल्स हैं वहाँ से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे और नीचे तक सिलाई लगा देंगे एक साइड से, और इसी तरह दूसरी साइड से भी हमारी सिलाई लग जाएगी। सिलाई लगाने के बाद नेक्स्ट स्टेप में हम नीचे जो है अपना घेर फ्रॉक का वहाँ पे बारीक सी फोल्डिंग देंगे। व्यूअर्स, फोल्डिंग देने के बाद मैं फ्रॉक के जो फ्रंट पार्ट है, ठीक है, उसके घेरे पे वही लेस अटैच कर दूंगी, ऊपर रख के सिंपल उसके ऊपर सिलाई लगा दूंगी जो मैंने पहले बॉडीज़ पे अटैच की थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा बहुत ही खूबसूरत सा फ्रॉक रेडी हो चुका है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।